Welcome back to the next video. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे कि हमारा जो Internet है वो एग्जैक्टली किस तरह काम करता है। अब बहुत से जो लोग हैं वो ये सोचते हैं कि हमारा जो Internet है ये एक क्लाउड है जो कि आसमान पे कहीं पे लटक रहा है, ठीक है, और ये बहुत ही कोई कॉम्प्लेक्स चीज़ है, समझने में आपको बहुत आपको लगता है कि जैसे ये बहुत ही कोई मुश्किल चीज़ है जो कि एक आम बंदे की समझ में नहीं आ सकती। जबकि जो रियलिटी है वो ये है कि हमारा जो Internet है ये बहुत ही सिंपल चीज़ है। ये सारी गेम किस चीज़ की है? ये सारी गेम है वायर्स की, जो कि आपके कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करती है, जिसके थ्रू आपके कंप्यूटर एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर पाते हैं, ठीक है। अब जिस तरह अगर मैं आपको यहाँ पे समझाऊँ कि मान लो आ, ये आपका कंप्यूटर है, ठीक है, और आप बैठे हो इस टाइम पाकिस्तान में। अब ये एक वायर के थ्रू आपका कंप्यूटर कनेक्ट होगा कहीं पे, आ, मतलब आप कह लो लंदन में कहीं पे एक कंप्यूटर है, ठीक है, ये एक कंप्यूटर है, एक कंप्यूटर आपका पाकिस्तान में है जिसको आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है। अब आप आ, कुछ डेटा है जिसको आप एक्सेस करना चाहते हो, वो कहाँ पे पड़ा है? वो लंदन में पड़ा है, ठीक है। लंदन में जो आपका सर्वर है, जो आपका कंप्यूटर है, ये वहाँ पर पड़ा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि ये दोनों कंप्यूटर आपस में कम्युनिकेट करते हैं और जो डेटा इसके पास है वो वायर्स के थ्रू आपके कंप्यूटर तक उसको सेंड कर देता है। अब ये जो डेटा ट्रांसफ़र होता है ये बहुत बड़ी वायर्स होती हैं, उनके थ्रू ट्रांसफ़र होता है। यहाँ पर Internet की दुनिया में कुछ कंप्यूटर्स होते हैं जिनकी कुछ स्पेशल जॉब होती है, जिनको ट्वेंटी फोर सेवन ऑनलाइन रहना पड़ता है ताकि वो आपको डेटा जो है वो दे सकें जो आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो उस टाइप के कंप्यूटर्स को हम कहते हैं सर्वर, ठीक है। ये हमारा सर्वर हो गया, और जो रिक्वेस्ट कर रहा है कि मुझे ये डेटा चाहिए, ठीक है, उसको हम कहते हैं क्लाइंट। मतलब आप एज अ क्लाइंट आप सर्वर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मुझे ये वाला डेटा चाहिए, ठीक है, और आपका सर्वर आपकी रिक्वेस्ट को देख के वो वाला डेटा इन वायर्स के थ्रू आप तक सेंड करता है। अब यहाँ पर आप लोग एक चीज़ इमेजिन करें कि ये एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी है जिसके अंदर जो आपकी सारी वेबसाइट्स हैं वो स्टोर हैं। जिस तरह लाइब्रेरी के अंदर आपकी बुक्स स्टोर होती हैं, ठीक है, उसी तरह ये एक लाइब्रेरी है, एक वेब सर्वर है जो कि ट्वेंटी फोर सेवन ओपन रहता है आपको सर्व करने के लिए। यहाँ पर जो एक इशू आता है वो इशू ये आता है कि लोग सोचते हैं कि हमारे पास तो लाखों करोड़ों की तादाद में वेबसाइट्स हैं, तो ये उन वेबसाइट्स को किस तरह विद इन अ सेकेंड उनको ये ढूंढता है और ढूंढ के ला के आपको दे देता है, ठीक है। ये इतनी बड़ी लाइब्रेरी, जितना हमने लाइब्रेरी की एग्जांपल ली, तो अगर मैं कहूँ कि इतनी बड़ी लाइब्रेरी में इतनी ज़्यादा बुक्स पड़ी हैं तो वो ढूंढना इतना ईजी नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को Internet ने किस तरह सॉल्व किया, इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है? इसका सोल्यूशन सिंपल ये है कि लेट से कि आप अपने घर पे बैठे हैं या आपका कंप्यूटर है, ठीक है। अब यहाँ से आप लोगों ने टाइप किया, आ, आप टाइप करते हैं गूगल डॉट कॉम, ठीक है, ओके, ये मैं माउस के थ्रू लिख रहा हूँ तो ये आप लोगों को थोड़ा सा ज़रा इसको बर्दाश्त करना पड़ेगा। ओके, तो आप अपने कंप्यूटर से बैठ के वहाँ पर ब्राउज़र पे जाके सर्च करते हैं गूगल डॉट कॉम। अब यहाँ पर फ्रंट एंड पे आपकी साइट पे तो ये आपको सिंपल गूगल का जो पेज है वो विद इन अ सेकेंड या विद इन अ मिनट आपको शो करवा देगा। लेकिन बिहाइंड द सीन क्या हो रहा होता है, वो ये होता है कि आपका जो कंप्यूटर है वो एक रिक्वेस्ट सेंड करता है, एक मैसेज सेंड करता है आईएसपी को, ठीक है। अब आईएसपी क्या है? आईएसपी आपका वो Internet सर्विस प्रोवाइडर है जिसको आप फीस पे करते हैं कि वो आपको Internet प्रोवाइड करे, ठीक है। अब जिस तरह अगर आप यूएस में हैं तो यूएस में ए टी एंड टी है, ठीक है। अगर आप पाकिस्तान में हैं तो पाकिस्तान में पीटीसीएल है। इस तरह आप जहाँ पे भी रहते हैं वहाँ पर कोई ना कोई Internet सर्विस प्रोवाइडर होता है जो कि आपको Internet प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब आपका जो Internet सर्विस प्रोवाइडर है, जो आपका आईएसपी है, आपने उसको एक मैसेज भेजा कि मैं गूगल डॉट कॉम को देखना चाहता हूँ, मैं इसको ओपन करना चाहता हूँ। अब आपका आईएसपी क्या करता है, उस मैसेज को फॉरवर्ड कर देता है आगे DNS को, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ DNS. अब ये DNS क्या है? ये DNS है डोमेन नेम सिस्टम सर्वर। अब DNS क्या है, अगर मैं आपसे जनरली बात करूं, ये एक फ़ोन बुक की तरह है, ठीक है। ये क्या करता है, ये आपकी रिक्वेस्ट को देखता है कि आपने क्या चीज़ एक्सेस करने की रिक्वेस्ट की है, ठीक है। फिर ये अपनी डेटाबेस में जाता है, जाके उस एग्जैक्ट आईपी एड्रेस को ये फाइंड करता है, उसको ढूंढता है। अब यहाँ पर जो मैं आपको एक और चीज़ समझा दूँ वो ये है कि दुनिया में जितने कंप्यूटर्स हैं, जितने मोबाइल्स हैं, हर किसी का अपना एक आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। आईपी एड्रेस उसकी एक यूनिक आइडेंटिटी है, ठीक है। आप किसी वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हैं, उस वेबसाइट का एक यूनिक आईपी एड्रेस होगा। अब आप अगर अपने कंप्यूटर की सेटिंग में जाके देखें तो आपके कंप्यूटर का भी एक आईपी एड्रेस होगा जो कि दुनिया में किसी और कंप्यूटर से मैच नहीं होता होगा। आपके मोबाइल का भी होगा इसी तरह। सिंपली ये बेसिकली एक पोस्टल कोड की तरह वर्क करता है। इसके थ्रू आप उन वेबसाइट्स को, उन फाइल्स को एक्सेस कर सकते हैं जो आपको चाहिए, ठीक है। इसको आप फाइल सेंड या रिसीव करने के लिए यूज़ करते हैं। अब हमारा जो DNS है वो जब अपनी डेटाबेस में आपकी उस रिक्वेस्ट को चेक करेगा कि आपने एक्सेस करना है गूगल डॉट कॉम को, तो वो जाके अपनी पूरी डेटाबेस को सर्च करेगा, उसके अंदर चेक करेगा कि गूगल डॉट कॉम का जो आईपी एड्रेस है वो क्या है। जब उसे एक दफ़ा वो एग्जैक्ट आईपी एड्रेस मिल जाएगा, वो क्या करेगा, वो सिंपल यहाँ से उस इंफॉर्मेशन को वापस भेजेगा आईएसपी तक, और आईएसपी के थ्रू वो वापस आएगी आप तक। अब इस सारे प्रोसीजर में क्या हुआ, आपके पास गूगल डॉट कॉम का आईपी एड्रेस आ गया। अब आपका कंप्यूटर क्या करता है, आपका कंप्यूटर उस आईपी एड्रेस पे डायरेक्ट रिक्वेस्ट करता है कि मुझे, अब जिस तरह यहाँ पर मान लें कि यूके में वो आईपी एड्रेस यूके में है, आपका कंप्यूटर डायरेक्ट रिक्वेस्ट करेगा उस आईपी एड्रेस पे कि मुझे गूगल डॉट कॉम का होम पेज जो है वो शो करवा दो, मुझे ये चाहिए, ठीक है। वो वहाँ से फिर फाइल्स को, वहाँ से आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा और वहाँ से वो फाइल्स को सेंड करेगा वापस आपके कंप्यूटर तक, और आपके कंप्यूटर में जो आपका ब्राउज़र है उस पर आपको गूगल डॉट कॉम का होम पेज शो हो जाएगा।
अब ये जो सारा प्रोसीजर मैंने आपको बताया है कि पहले आईएसपी तक जाएगा, फिर DNS, फिर वापस। अब ये जो सारा प्रोसीजर है कि आपका कंप्यूटर पहले आईएसपी को रिक्वेस्ट सेंड करता है, फिर DNS को करता है, फिर वहाँ से आईपी एड्रेस वापस आता है, फिर आप डायरेक्ट उसको रिक्वेस्ट करते हैं। ये सारा प्रोसीजर विद इन अ सेकेंड्स होता है बैक एंड पे, ठीक है। इसलिए कभी भी आप कोई वेबसाइट अगर सर्च करेंगे तो आपको वो फ़ौरन से मतलब विद इन अ सेकेंड्स वो आपको शो कर देता है आपकी वेबसाइट। अब ये सारा काम हो किस तरह रहा होता है, अब ये सारा काम हो रहा होता है। अब यहाँ पर अगर मैं आपको एक चीज़ दिखाऊं तो अगर हम जाएं सिंपल, आ, मैं यहाँ पर जाता हूँ, यहाँ पर आप अपने गूगल पे जाके लिखते हैं DNS लुकअप। आप यहाँ पर सर्च करते हैं कोई भी वेबसाइट, फ़र्ज़ करो मैं सर्च करता हूँ, जिस तरह मैंने गूगल डॉट कॉम लिखा तो इसने मुझे उसका एक आईपी एड्रेस दे दिया। अब मैं इसको कॉपी करके अगर मैं अपने ब्राउज़र पे इसको पेस्ट करूँ, ठीक है। अब ये देखें मैंने यहाँ पर कुछ नहीं लिखा, मैंने सिर्फ यहाँ पर कुछ नंबर लिखे हैं जो कि एक आईपी एड्रेस है, ठीक है। इसको अगर मैं एंटर करूँगा तो ये मुझे क्या शो करवाएगा, ये देखें इसने मुझे गूगल का होम पेज शो करवा दिया। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ, ये वो आईपी एड्रेस है जो कि अगर आप यहाँ पर लिखें गूगल डॉट कॉम, अब जब आप एंटर करेंगे ये पहले आईएसपी तक जाएगा, फिर वहाँ से DNS से जाके वो इस एड्रेस को सर्च करेगा, फिर आप तक लेके आएगा। हमने डायरेक्ट यहाँ पर जब वो आईपी एड्रेस लिखा तो हमने डायरेक्ट रिक्वेस्ट की इस आईपी एड्रेस से कि हमें ये वाला जो पेज है ये शो करवा दो, आपके पास जो फाइल्स हैं वो हमें शो करवा दो। उसने डायरेक्ट ही हमें ये फाइल्स शो करवा दी। तो तो यहाँ से जाके आप लोग आ, किसी भी वेबसाइट का आईपी एड्रेस सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत से लोगों के ज़हन में ये सवाल आता है कि, कि ये सब तो ठीक है, लेकिन ये जो डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है, जो डेटा हमारे तक आ रहा है, ये किस तरह आ रहा है? बेसिकली हमारा जो डेटा हमारे तक आता है वो आता है मैसिव केबल्स के थ्रू, ठीक है। अगर मैं इसको आ, बड़ा करूं तो हमारा जो डेटा हमारे पास आता है जो कि मैसिव केबल्स के थ्रू आता है, जो कि हमारे ओशंस के नीचे बिछी होती हैं, ठीक है। अब ये जो केबल्स हैं ये बहुत बड़ी होती हैं। आपने कभी सुना होगा कि अगर कभी आ, जिस तरह कभी होता है कि पाकिस्तान में Internet नहीं आता, फॉर एग्जांपल पूरे कंट्री में अगर Internet नहीं आ रहा, तो कभी-कभी आप लोगों ने न्यूज़ में सुना होगा कि जो के समुंदर के नीचे जो केबल्स हैं उनको वो डैमेज हो गई हैं, उनको रिपेयर कर। तो ये जाइंट केबल्स होती हैं जो कि आपस में कंट्रीज़ को कनेक्ट करती हैं और उसके थ्रू आप लोग दूसरे ममालिक से कि, किसी दूसरी जगह यूएसए से कोई फाइल्स को एक्सेस कर पाते हैं। अब यहाँ पर ये जो केबल्स हैं ये इतनी ज़्यादा हैं, ये थाउजेंड्स ऑफ मतलब बहुत ज़्यादा तादाद में, और ये बहुत बड़ी केबल्स हैं कि इन्होंने आपकी जो वर्ल्ड है अक्रॉस द वर्ल्ड ये अंडर ओशन ये बिछी हुई हैं, इन जिनके थ्रू आप अपने Internet को एक्सेस कर पाते हैं। जिस तरह अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं, अगर हम यहाँ पर जाएँ तो ये देखें सबमरीन केबल मैप।
सबमरीन केबल मैप अगर आप ये गूगल पर सर्च करते हैं तो ये आपको दिखा देगा। ये देखें जो पूरी दुनिया है वो वायर्स के थ्रू आपस में कनेक्ट है। जिस तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारी आपकी वर्ल्ड वायर्स के थ्रू कनेक्ट है। जिस तरह अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं तो ये देखें यहाँ से ये वायर ये इधर जा रही हैं, ठीक है, ये इधर कनेक्ट है। अब ये बहुत ज़्यादा वायर आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट, जिसके थ्रू आप डेटा एक्सेस करते हैं। जिस तरह ये ये वही चीज़ है कि आप सिंपल अपने मोबाइल को या किसी भी दो लैपटॉप को अपने घर में किसी वायर के थ्रू आपस में कनेक्ट कर दें और आप उनके दरमियान जो भी डेटा आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। ये वही चीज़ है, लेकिन यहाँ पर जो डिफरेंस है वो ये है कि ये अंडर ओशन है और ये बहुत बड़ी वायर्स होती हैं। मतलब जिसको अगर आप बोलें कि ये जाइंट वायर्स होती हैं, बहुत बड़ी बड़ी वायर्स होती हैं। अब यहाँ पर अगर मैं इसको समराइज़ करूँ, मैं आपको फिर से एक बार ये सारा कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। ये बिल्कुल सिंपल चीज़ है, इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है। Internet internet सिंपली वायर हैं जो कि एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करती है, ठीक है, और उसके थ्रू, उन वायर्स के थ्रू आप अपने उस डाटा को एक्सेस करते हैं जो आपको चाहिए, ठीक है। सिंपल आपने यहाँ पर गूगल डॉट कॉम लिखा, ठीक है, जब आप एंटर करते हैं या आप कोई भी और वेबसाइट लिखते हैं तो ये यहाँ से जाता है आपका जो लोकल Internet सर्विस प्रोवाइडर है जिसको आप पे करते हैं, ये उधर ये उसके पास रिक्वेस्ट भेजता है, वो आगे रिक्वेस्ट भेजता है DNS को। अब DNS आपके आपके उस नाम को, उस आपकी डोमेन को वो अपनी डेटाबेस में चेक करता है और उसका जो आईपी एड्रेस है वो वापस ISP के थ्रू वो आपको फॉरवर्ड कर देता है। अब आपका कंप्यूटर डायरेक्ट रिक्वेस्ट जो है वो उस आईपी एड्रेस को सेंड करता है और वो आईपी एड्रेस आपको आपको फाइल सेंड कर देता है और इस तरह आपका जो कंप्यूटर है वो आपको गूगल का होम पेज शो करवा देता है। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है Internet का, जिसको लोग बहुत ही कॉम्प्लेक्स समझते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।